छंद अठारह। किसको कहूँ अपना भला। बालक बदल कौमार तन, कौमार से जवानी हुई, जवानी में दुर्गुण काम चिंता और परेशानी हुई। आई जरा जवानी मिटी, सब रंग रौनक जा ढला, अब काल के हूँ गाल में, किसको कहूँ अपना भला। आदमी जन्म लेता है तो बिल्कुल शिशु रहता है, नादान। धीरे धीरे उम्र बढ़ती है, बाल्यावस्था आती है। बाल्यावस्था में शरीर कोमल, सुंदर, लेकिन वह रहती नहीं बाल्यावस्था, कौमारपन आता है। वो भी कुछ दिन रहता है कौमारपन, उसके पश्चात जवानी आ जाती है। जवानी आने पर आदमी अनेक प्रकार के दोष, दुर्गुण, दुराचरणों से घिर जाता है और साथ साथ काम की वासना, विजाति घट के प्रति आकर्षण, चिंता, नौकरी, खेती, व्यापार, जीवन निर्वाह सबके लिए अनेक प्रकार की परेशानियां। जवानी में शरीर में बल है, ताकत, कुछ करने की ऊर्जा, लेकिन साथ साथ चिंता, परेशानियां। उसी दोष, दुर्गुण, काम वासना, जीवन निर्वाह के लिए भाग दौड़, इस सब में जवानी बीत जाती है। धीरे धीरे <clears throat> बुढ़ापा आ जाता है, जरा जर्जर अवस्था आती है, जवानी मिट गई। जवानी में शरीर में जो चमक, आकर्षण, सौंदर्य, सब जो कुछ है समाप्त हो गया बुढ़ापा आते आते। जो शरीर जवानी में बड़ा सुंदर लगता है, आकर्षक, <clears throat> बुढ़ापा में वही शरीर देखने लायक नहीं रह जाता। लेकिन वो बुढ़ापा भी रहता नहीं है और जर्जरता बस काल के निकट।
एक दिन तुम आदमी काल के गाल में चला जाता है। ऐसे जो संसार है, जहाँ सब कुछ क्षण क्षण परिवर्तन हो रहा है, उस संसार में ऐसा कौन है जिसको मैं अपना भला कह सकूँ, जिससे मेरा भला हो सके, जो मेरा भला कर सके। कोई तो नहीं दिखता, सब काल के अधीन है। किसको सुनाऊं? सुनेगा भी तो और कौन करेगा भी क्या? दुख दे क्षणभंगी विनस्वर, यह भी है मेरी नहीं। भ्रमजन्य सपना सम दिखे, ज्यों सर परज्जु में सही। जब तक सुखासा है जिगर, तब तक ये माथे है बला। मैं हूँ अकेला आप खुद, किसको कहूँ अपना भला। ये शरीर जिसे निरंतर साथ लेकर के घूम रहे हैं और जिस शरीर को लेकर के ही सारी चिंता होती है, भय होता है, ये है कैसे? दुखदाई। सारा दुख इस शरीर को लेकर तो है ना, शरीर संबंध से है, लेकिन ये क्षणभंगुर है, विनश्वर। कैसे हम कह दें कि शरीर हमारा है? हमारा होता तो छूटता कैसे? आजकल में बिल्कुल छूट जाने वाला शरीर। एक तो विनश्वर है, क्षणभंगुर, दुखदाई, अंत में हमारा होने वाला नहीं, आज ही क्षण क्षण बदल रहा है। लेकिन भ्रमजन सपना सम दिखे, ये है शरीर भ्रम से खड़ा है वैसे, और दिन से सपना हो जाना, ये स्वप्न के समान। वैसे देखो तो शुद्ध चेतन में शरीर नहीं है, चेतन शरीर रहित है। मिट्टी, पानी, आग, हवा, ये चार तत्व हैं। मिट्टी में शरीर है कि पानी में है कि आग में है कि हवा में है, किसमें है शरीर? मिट्टी का लेकर के दो चार दस बीस पचास टन मिट्टी ले लो और उसका परीक्षण करो कि इसमें शरीर छुपा होगा, कहीं मिलेगा? पानी में, आग, हवा में, आग में कहीं शरीर मिलेगा? न तो जड़ तत्वों में शरीर है, न चेतन में शरीर है, दोनों के संबंध से बन गया है, एक भ्रम से खड़ा हो गया है बस।
और स्वप्न के समान इसे समाप्त हो जाना है। कैसे ये है? जो सर्प रज्जु में सही, जैसे दूर से हम ज़मीन पर पड़ी हुई रस्सी को देखते हैं तो लगता है सांप है। सांप है नहीं, है रस्सी। भ्रम से रस्सी सांप जान पड़ती है। ऐसे ही ये शरीर है, लगता है कि मेरा है, लेकिन देखते देखते ऐसे ही मिट जाएगा कि कहीं इसका पता भी नहीं चलने वाला है। इसे स्वप्न हो के समान हो जाना है। लेकिन जब तक सुखासा है जिगर, जिगर हृदय, यह अर्थ है मन। जब तक मन में शरीर और शरीर के भोगों के प्रति सुख की भावना है, शरीर में सुख है, अपने शरीर में, दूसरे के शरीर में, शरीर के भोगों में सुख है, इससे मुझे बहुत सुख भोगना है, बहुत आनंद लेना है, जब तक ये भावना है तब तक ये माथे है बला, तब तक ये शरीर पे शरीर पे विपत्ति माथे पर बनी रहेगी। मतलब इसका बोझा ढोता रहना पड़ेगा, तब तक ये साथ बना रहेगा। सुखासा मिट गई तो फिर शरीर समाप्त हो जाएगा। वर्तमान शरीर समाप्त नहीं होगा, आगे फिर ये बलारूप शरीर का साथ नहीं होगा, ये समाप्त हो जाएगा। अंत में मैं हूं अकेला आप खुद, मैं तो अकेला हूं, खुद अपने आप हूं। ये कहाँ मेरा शरीर है? मुझसे तो बिल्कुल अलग ही है। ऐसे संसार में कौन है जिससे मैं अपना भला कहूँ? मेरे भले की बात कौन बता सकता? माता पिता भ्राता सखा संगी हैं अपने स्वार्थ के, दारा सुता सुत मोह मम बंधन मेरे परमार्थ के। जो भामनी और भावती वो संग में करती छला, सब हैं लुटेरे दिखते किसको कहूँ अपना भला। माता पिता भाई मित्र संगी साथी, पत्नी पुत्री पुत्र, ये सब अपने अपने स्वार्थ के साथी हैं।
हर आदमी के पास मन है और हर आदमी अपने मन की इच्छा को पूरा करने में रात दिन लगे हो, रात दिन लगा हुआ है। हर आदमी मनवशी, मन बदला, स्वार्थ पूरा नहीं हुआ, साथ छोड़ दिया। सबको अपना स्वार्थ प्रिय है, कोई किसी को प्रिय नहीं है। जिसे हम अपना प्रिय मानते हैं और अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए प्रिय मानते हैं। लगा कि अब इससे मेरा स्वार्थ पूरा नहीं होगा, प्रीता घट गई। अब ये लग गया आगे चल करके कि मेरे स्वार्थ में बाधक है तो प्रीता शत्रुता में बदल जाती है। सब अपने स्वार्थ के संगी हैं और हम मान लेते हैं ये हमारे हैं, इतने लोग हमारे हैं, अमुक हैं, अमुक हैं, अमुक हैं, कोई किसी का नहीं है, सब स्वार्थ के साथ। पत्नी, पुत्री, पुत्र के प्रति मोह, यही मेरे परमार्थ के बंधन हैं, यही रोड़े हैं। कहीं भी मोह है, नाम तो एक दो आदमी का, पद्य में तो एक दो आदमी का नाम लिया जा सकता है, लेकिन कहीं भी मोह करना यही ये बंधन का कारण बनता है। पत्नी में मोह करके पुत्र में मोह कर लिए, पुत्र में मोह न करके मित्र में मोह कर लिए, मित्र में मोह न करके और कहीं मोह, किसी में मोह कर लिए। मोह तो मोह, जहाँ थोड़ी अनुकूलता मिलती है बस वही मोह हो जाता है और मोह ही गले की फांसी बनता है। मोह ना हो तो बंधन का कोई कारण ही नहीं है। जो भामनी और भावती वो संग में करती छला। जो प्यारी पत्नी सुंदर लगती है, स्त्री के लिए कह सकते हैं जो प्यारा पति उसे प्रिय लगता है, वही रात दिन छल करने वाले, उसी के मोह में हम छले जाते हैं रात दिन। जो कुछ है, हैं जिनको मैं मानता हूं अपना अपना, देखो अंत में तो सब लुटेरे हैं, लूटने वाले हैं।
साहब ने इसलिए कहा है, इतने तन के साझिया, तुम्हारे शरीर के इतने इतने साझीदार हैं, सब लुटने वाले ही तो हैं, सब सब लुटे, हम खुद हम खुद लुटेरे बन जाते हैं जब मोह कर लेते हैं तब। निस्वार्थ प्रेम करने वाला संसार में कौन है? सब स्वार्थ के साथ ही, सब लूटने वाले, शरीर को लूटने वाले, धन को लूटने वाले, और को लूटने वाले। ऐसे संसार में किसको अपने भला की बात कहूँ? जहाँ सब लुटेरे, सब स्वार्थ के साथी हैं और मोह बना के सब बंधन में डालने वाले हैं। किससे अपने भले की बात कहूँ, किससे अपने मन की बात कहूँ? जो आज अपना मित्र है वह काल ही दुश्मन बने। सम्मोह रस्सी बाँध कर भवसिंधु में मुझको हने। इस क्षणिक वर्ती सृष्टि में मनकाल की ये है कला। झूठे जगत व्यवहार में किसको कहूँ अपना भला। जो आज अपना मित्र है, स्वार्थ पूरा नहीं हुआ, कल वही दुश्मन बन गया। ये संसार है। आदमी स्वयं अपना मित्र बन जाए तो कोई कहीं शत्रु नहीं है, लेकिन व्यवहार है। व्यवहार में संग साथ तो करना पड़ता है। कोई कितना बड़ा भी आदमी हो जाए, अकेले रह करके जीवन गुजर नहीं कर सकता है। जीवन गुजर के लिए, व्यवहार के लिए संग साथ लेना पड़ता है। कल्याण के लिए भी संग साथ लेना, कल्याण अकेला हो जाना है। अकेले हुए बिना कल्याण का काम हो नहीं सकता है, लेकिन वो अकेले होने के लिए संग साथ करना पड़ेगा। पहले से अकेले हो जाओ तो हो जाएं तो, तो एकदम भटक जाएंगे, मन कहाँ कहाँ भटकाएगा पता नहीं है। अकेले होने के लिए पहले संग साथ की आवश्यकता है। गुरु का साथ छोड़ दिए, गुरु भाइयों का साथ छोड़ दिए, शिष्यों का साथ छोड़ दिए, संतों का साथ छोड़ दिए, भक्त सज्जनों का साथ छोड़ दिए, कैसे अकेले होगे? पता भी तो चलेगा कि मैं अकेला हूं। तो जो संसार का संबंध है वहां तो संबंध है ही, लेकिन जो कल्याण का मार्ग है, अकेला होने का मार्ग, वहाँ भी संबंध लेना पड़ता है। संबंध लेकर के ही, संग करके ही असंग हुआ जा सकता है। लेकिन उसी में जहाँ अनुकूलता मिली, बस मोह बना लेते हैं। इनके बिना मेरा काम नहीं होगा, ये मेरे बड़े सहयोगी हैं, ये मेरे बड़े साथी हैं, ये साथ छोड़ देंगे तो क्या होगा। बस वही सारी गड़बड़ी शुरू हो जाती है। यहाँ तो एक आ गया, जो आज अपना मित्र है वह काल ही दुश्मन बने। जो आज अपना मित्र है, बहुत मित्रता का व्यवहार कर रहा है, ये कह रहा है कि जहाँ तुम्हारा पसीना गिरेगा वहाँ हम खून बहा देंगे, स्वार्थ पूरा नहीं हुआ, वही आदमी हमारा खून लेने को तैयार हो जाएगा। शत्रु सब मोह रस्सी बांधकर भवसिंधु में मुझको हने, जिसको मैं कहता हूँ ये मेरे हैं, ये मेरे हैं, ये मेरे हैं, वही अपने कहलाने वाले लोग ही मोह की रस्सी में बांध करके मुझे भव सागर में डुबाने वाले हैं। इस क्षणिक वर्ती सृष्टि में सारा संबंध क्षणिक है। क्षणिक वर्ती क्षणमात्र बर्ताव के लिए। मन काल की ये है कला, ये मन रूपी जो काल है उसकी ही कला, उसका खेल है कि जो हम किसी को अपना मान लेते हैं, किसी को पराया मान लेते हैं और स्वार्थ जान करके तमाम संबंध जोड़ लेते हैं। झूठे जगत व्यवहार में किसको कहूँ अपना भला। संसार का सारा व्यवहार झूठा, अंत में झूठ जाना, झूठा हो जाना आज तो है, करना पड़ता है, लेकिन अंत में तो झूठा हो ही जाना है। सबका व्यवहार झूठा हुआ है। जो लोग चले गए दुनिया से, उनके लिए क्या रह गया? उनके लिए जो कुछ रहा, अनुकूलता प्रतिकूलता, सुख दुख, हानि लाभ, सब सपना हो गया, झूठा हो गया। अब ये दुनियावी हानि लाभ, अनुकूलता प्रतिकूलता, सुख दुख से, मिलन वियोग से उन्हें क्या लेना देना है? तो सारा व्यवहार अंत में तो झूठा होना ही है। ऐसी स्थिति में अपने भले की बात किसको कहूँ? कौन भी मेरा है जो मेरा भला कर भी सकता है? संसार कितना परिवर्तनशील है। जो शहर था सो शून्य दिखता, शून्य था सो शहर है। खाई वो नदियाँ भिट दिखती, भिट नद की लहर है। जो बाग बन उद्यान थे सो सूख के एकदम जला। इस स्वप्नमय संसार में किसको कहूँ अपना भला।
जहाँ पहले शहर था, आज वहाँ सब कुछ सुनसान हो गया है, कुछ नहीं, एकदम वीरान। जहाँ वीरान था, शून्य था, एक भी आदमी जहाँ नहीं रहता था, जाने में डरता था, वहाँ आज शहर बस गया है। जिनके हंगामों से थे आबाद वीराने कभी, शहर उनके मिट गए, आबादियाँ बन हो गई। तो परिवर्तनशील है। कहाँ ये करा था? जहाँ हम बैठे हैं, चालीस साल पहले यहाँ क्या था? बहुत दिन नहीं हुआ। चालीस साल कितना होता है अनादिकाल के में? चालीस साल में हज़ार साल भी अनादिकाल के समय में एक सेकंड से भी कम है। तो, तो चालीस साल की क्या गिनती है? चालीस साल पहले यहाँ क्या था? एकदम बिया बाँ। दस ग्यारह बजे दिन में भी लोग यहाँ आने से डरते थे कि जाएँगे तो लूट लिए जाएँगे। अब आज इतनी बड़ी बस्ती बन गई। कई जगह ऐसे जहाँ गाँव था सुनसान। कई बार भूकंप आता है, गाँव के गाँव दब जाते हैं, पता नहीं चलता कि वहाँ गाँव था। बाढ़ आती है, गाँव के गाँव को बहा कर ले जाती, धारा हो जाती। कई जगह ऐसे हैं। तीस बत्तीस पैंतीस साल हुआ होगा, इसके भीतर की बात है। भागलपुर जिले में गंगा किनारे कई गाँव थे। बाढ़ आई, बाढ़ के बाद देखा तो गाँव कहाँ है पता नहीं, वहाँ बहुत धारा बह रही थी। सब पूरा गाँव घर एक भी पता नहीं चला कि कहाँ गए। ये तो बदलने वाली दुनिया है। तो जहाँ शहर था वहाँ शून्य हो गया, सुनसान। जहाँ शून्य था वहाँ बड़े बड़े शहर बस गए। खाई वो नदियाँ भिट दिखती, जहाँ खाई थी बड़ी बड़ी गहरी खाई नदियाँ, वहाँ भिट हो गया, भिट्टा टीला बन गया है। और जहाँ भिट था, टीला था, ऊँची ऊँची जगह थी, वहाँ पर आज नदी की धारा बह रही है। जहाँ बाग था, जंगल थे, उद्यान थे, वो सब सूख के एकदम सुनसान, कुछ नहीं पता नहीं चलता है। बड़े बड़े बाग सूख गए, बड़े बड़े जंगल कट गए।
सब कुछ स्वप्न हो गया। ऐसे स्वप्न में संसार में किसको भला कहूँ मैं? किसको अपने भले की बात बताऊँ? सब कुछ तो बदलने वाला है। कहाँ है हमारे संसार में भलाई? जो देह शोभा कांत यौवन मोद से बिथरी हुई, वह देह दुख भंडार सूखी आम की लकड़ी भई। वह देखते ही देखते पुनि छीन हो जाता गला। क्षणभंग इस संसार में किसको कहूँ अपना भला। जिस देह की सुंदरता, रौनक को देख देख करके हम बड़े मोहित होते थे। शरीर के एक एक अंग को देख देख करके मगन हो जाते, फूले नहीं समाते थे। घंटों दर्पण के सामने खड़े होकर के श्रृंगार करते थे, सजाते थे, निहारते रह जाते थे। वारे हम, मैं ऐसा सुंदर। रूप, जवानी, सौंदर्य, बल, सबका बड़ा घमंड। मानते थे कि यही मैं हूँ। तो जिस शरीर में जवानी में सुंदरता एकदम बिखरी हुई, निखर रही थी, वही शरीर एक दिन ऐसा हो गया कि आम की सूखी लकड़ी के समान नीरस। जिस चेहरे में बड़ी चमक, आदमी खास करके चेहरे की चमक को देखे, चेहरे का सौंदर्य। है चेहरा कितना? छह आठ अंगुल का चेहरा, आठ दस अंगुल लंबा, आठ दस वैसे सात आठ अंगुल चौड़ा, बस इतना ही चेहरा है। इसी चेहरे को देख देख करके हम मुहाते रहते हैं। दर्पण अपना चेहरा देखते हैं, बाहर से आंखों से दूसरों का चेहरा देखते हैं और मुहाते रहते हैं। एकदम चमक, वही शरीर वही चेहरा एक दिन ऐसा आता है बिल्कुल पिचक जाता है, झुर्रियां पड़ गई, पक्षी के खोड़रे के समान हो गया। अब है एक दिन फिर वही शरीर दुख का भंडार बन जाता है। लगता है कि कब ये शरीर छूटे, ऐसी भावना मन में होने लग जाती है। वो भी देखते ही देखते पुनः क्षीण हो जाता गला, देखते देखते एकदम क्षीण हो जाता, गल जाता है शरीर। ऐसे क्षणभंगुर संसार में किसको अपने भले की बात कहूं?
और भला है भी कहाँ संसार में? बहुराज संपत्ति सैन वो बस्ती नगर वो देश हैं। हाथी वो घोड़े घर खजाना, वस्त्र भूषण भेष वेश हैं। बहुमील दर्जा वो हुकूमत सैकड़ों फार्म खुला, सब पलक झपते लूटते किसको कहूँ अपना भला। बहुत बड़ा राज, बड़ी संपत्ति, सेना और बहुत बड़ा गांव, नगर, देश, सब अप, अपना अपना अधिकार। हाथी, घोड़े, भव्य भवन, खजाना, अनेक प्रकार के वस्त्र, आभूषण सब है। अनेक फैक्ट्रियां हैं, बहुत बड़ा पद अधिकार दर्जा मिला हुआ है, हुकूमत है, शासन है, सैकड़ों फार्म खुले हुए हैं। लेकिन ये सब के सब पलक झपटते ही कहाँ चले जाते हैं पता नहीं चलता, लूट जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। बड़ा राजा, बड़ा शासन, बड़ा, बहुत बड़ी सेना और क्या क्या कुछ सब। लेकिन दूसरे राजा ने चढ़ाई कर दी, बस या तो कैद कर लिया, मार डाले, सब लूट करके ले गए। किसका क्या रहा है? पलक झपटते झपटते सब के सब नष्ट हो जाते हैं। आदमी ने बड़ी मेहनत करके फैक्ट्री बनाई, कर्जा लेकर वहां से ले आओ, कहाँ से कहाँ से क्या क्या सामान ला करके बड़ी मेहनत करके बड़ा बड़ा मकान बनाया, भूकंप आया, सब जमीन सब जमीन दोज हो गया। देखते देखते अब क्या करेगा आदमी? किससे फरियाद करे, किसके विरुद्ध मुकदमा करे कि भूकंप आ गया, हम हमारी इतनी मेहनत बेकार चली गई, किससे फरियाद करेगा? सब लूट गया। अब एक दिन तो आंख बंद करते ही लूटना है ही, वो दिन तो छोड़ दो। देखते देखते ही सारा राज वैभव संपत्ति लूट जाते हैं। कितने ऐसे धनी, धन का अंबार, लेकिन वही बुढ़ापा में भीख मांग मांग करके गुजर करता। ये तो दुनिया है, सब क्षण भंगुर है, सब पलक झपटते लूट जाने वाले, नष्ट हो जाने वाले हैं। ऐसे क्षण भंगुर संसार में किसको अपने भला की बात कहूं?
जो मूढ़मति के अज्ञ नर, वे ही जगत सत मानते। संसार प्राणी भोग तन से राग उर में ठानते। पर छूट जाता अंत में, बेहाथ रहते कर्मला। इस व्यर्थ कौहड़ स्वप्न में किसको कहूँ अपना भला। जो मूढ़मति के लोग हैं, अज्ञानी, वे ही मानते हैं कि संसार सच है। तो क्या संसार सच नहीं है? यहाँ संसार से सच मतलब संसार और हमारा संबंध। संसार तो अपनी जगह पर सच है ही। संसार कब समाप्त होगा? इसका बाहरी रूप बदलता रहेगा। रूप बदलते हुए भी संसार तो अनादि अनंत है। संसार तो कभी मिटने वाला है नहीं। कभी ऐसा नहीं था कि संसार नहीं रहा होगा और कभी ऐसा समय नहीं आएगा जब नहीं रहेगा। संसार तो सदैव रहेगा, लेकिन संसार और हमारा संबंध नहीं रहेगा। यहाँ जगह सत मानने का अर्थ है संसार से संबंध मानना। और फिर हमारी बनाई दुनिया, हम एक दुनिया बनाते हैं, मान्यता की दुनिया, अहंता ममता की दुनिया। और मान लेते हमारी दुनिया ऐसी रहेगी, ऐसे घर रहेगा, ऐसे परिवार रहेगा, ऐसा हमारा पद रहेगा, ऐसी हमारी हम, हमारी प्रतिष्ठा रहेगी, प्रसिद्धि रहेगी, ऐसा हमारा शासन रहेगा, ऐसा अधिकार रहेगा। ये जो दुनिया है, इसी दुनिया में हम ठगाते हैं। और हमारी अपनी बनाई हुई जो मान्यता की दुनिया है, ये दुनिया हमें बांधती है। इसी को सच मान करके हम भूले रहते हैं। ये बाहर की दुनिया हमें नहीं बांधती है, मान्यता की दुनिया, ममता की दुनिया। तो जो मूढ़मति के अज्ञनर वे ही जगत सत मानते। जो मूढ़मति के लोग हैं, अज्ञानी, वही मानते हैं ये संसार हमारा अपना बनाया जो संसार है वो सच है, ऐसे ही रहेगा, ऐसा पद रहेगा, ऐसा अधिकार रहेगा, ऐसा स्वामित्व रहेगा, ऐसी हमारी प्रतिष्ठा रहेगी। बस उसी में भूल गए सच मान मान करके। संसार प्राणी भोग तन से राग उर में शांते। संसार के प्राणी हैं जो भोग हैं, संसार के भोग, उनके प्रति मन में राग बना लेते हैं, मोह बना लेते हैं। जो मिलता गया सब में राग बनाते चले गए, उसी में अपने आप को बांधते चले गए, अपना मानते चले गए। लेकिन पर छूट जाता अंत में। जहां जहां राग बनाता गया आदमी, अपना मानता गया, अधिकार जमाता गया, अंत में सबके सब छूट गए, हाथ एक भी नहीं आया। बेहाथ रहते कर्मला, बेहाथ हाथ रहित, अधिकार रहित, सब अधिकार रहे, सब हाथ से चले गया। और आदमी अंत में कर्मला, हाथ मल मल करके पछताने लगा कि हाय मेरा ये चल गया, हाय मेरा वो छूट गया, हाय मेरा वो छूट गया। जो आज हाथ में है वो हाथ से बाहर जाना है, अधिकार में है उससे अधिकार हमारा छूटना है। आज हमारे अधिकार में, कल दूसरे के अधिकार में। हम ये नहीं समझ पाते जिस पर आज हमारा अधिकार है, कुछ दिन पहले उन पर किसी और का अधिकार था, किसी और का अधिकार था, उसका अधिकार छूट करके हमारा अधिकार हुआ, तो हमारा अधिकार छूट कर किसी और का अधिकार तो होगा। हम देखते क्यों नहीं हैं? लेकिन नहीं, हमारा अधिकार है, लेकिन वो किसी बेहाथ हो, वो अधिकार छूटना है, अधिकार रहित होना ही हमको। अंत में राग रहेगा, उसके परिणाम में हाथ मलते मलते पछताना पड़ेगा, और क्या होगा। दुनिया में पछताने के अलावा किसको क्या मिला है? केवल पश्चाताप और ठोकर। दुनिया में कहीं भी जितने भी राग किया, परिणाम में दो चीज मिली, पश्चाताप और चांटा। इसके अलावा, इन दोनों के अलावा और कुछ मिला नहीं। फिर भी ऐसी मूर्ता है हमारी, आंख पर हमारी ऐसी पट्टी बंध गई है कि अनेक बार पश्चाताप किए, चांटा खाए, लेकिन अधिकार की लालसा छूटती नहीं है, राग मोह छूटता नहीं है, सब अंत में छूट जाना है। इस व्यर्थ कौहट स्वप्न में किसको कहूँ अपना भला। सब व्यर्थ कौहट, जैसे आदमी सपना देखता है, सपना में बहुत लाभ हो गया तो कोई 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 आदमी बड़बड़ाता है, जिसे कौवाना कहते हैं, सपना में बोलना, मेरा ये है, मेरा वो है, मेरा ये है, बड़बड़ा रहा है आदमी, जागा तब गायब। इस सपना का कौहट है, सपना का कौवाना है। जब हम कहते हैं मेरा ये, मेरा वो, मैं ऐसा, मैं वैसा, मैं ऐसा करूँगा, मैंने यह किया, मैंने वो कर लिया, सब सपने के कौवाने के समान है।
व्यर्थ हो जाना सबको, अंत कुछ नहीं होने रहने वाला। ऐसे संसार में किसको अपना भला कहूँ? मेरा विभव, मेरा महल, मेरी प्रिया, मेरा बदन, संसार मेरी मेरी कह के मूर्ख मन रहता मगन। जिसको तो मेरी मेरी कह, आसक्ति फांसी है गला, इस स्वप्न में संसार में किसको कहूँ अपना भला। मेरा धन है, मेरा महल है, मेरी प्यारी पत्नी है, मेरा सुंदर शरीर, बलवान शरीर है। संसार की वस्तुओं को मैं को मेरी मेरी कह कर के ये मूर्ख मन मगन होता रहता है, उनमें डूबा रहता है। ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, उसी में भूला रहता है बिल्कुल। लेकिन जिसको हम अपना अपना कहते हैं कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है, जिसमें मुंह बनाते हैं आसक्ति, वही सब मेरा मेरा कहना ही गले की फांसी बनती है आसक्ति। मेरा मेरा मान मान करके आसक्ति की फांसी हम स्वयं अपने गले में लगा लेते हैं। व्यवहार है, व्यवहार को व्यवहार से कर ले, मेरा कहाँ है? व्यवहार के लिए थोड़ा संबंध हो गया है बस, लेकिन अनुकूलता मिलती गई, आसक्ति बनाते गए और गले में फांसी लगाते चले गए। ये पूरा संसार स्वप्न के समान है। बस आंख बंद हुई, सपना गायब हुआ, फिर कैसे भला तो अपना भला कहें किसको? जीवन जवानी धन दीवानी, दो मिनट का मेल है, कुछ सत्य वस्तु है नहीं, बाजीगरी का खेल है। वह आज रोता बैठ कर, जो काल हंसता खिलखिला, संताप रूपी जगत में किसको कहूँ अपना भला। जीवन जवानी धन, ये सब दो मिनट के खेल है। धन ये सब का अहंकार, जीवन का अहंकार, धन का अहंकार, जवानी का अहंकार, एक पागलपन, और सब दो मिनट का खेल। जैसे बाजीगर तमाशा दिखलाता है, बड़ा सुंदर सुंदर आकर्षक, जैसे सिनेमा चलचित्र की रील घूमती जा रही है, दृश्य आते चले जा रहे हैं, हम देख देख करके मोहाते जा रहे हैं। रील चल रही है, सुंदर दृश्य आ गए, मोहा गए, और कोई दुखद दृश्य आ गए, एकदम दुखी हो गए, आंसू भी आ गए, लेकिन बस चलते चलते रील खत्म, सब बस सब गायब, एक रील चल रही है। बस बाजीगरी का खेल, बाजीगर खेल दिखलाता है, है। आकर्षक आकर्षक खेल, बड़े मुग्ध, अंत में खेल समाप्त, सब समेट लिया। सच वस्तु कहाँ है? सदा साथ रहने वाला कहाँ है? न जीवन साथ रहेगा, न जवानी साथ रहेगी, न धन, न पद अधिकार साथ रहने वाला, कुछ भी नहीं। सारा का सारा दो मिनट का खेल है, क्षणिक, जो कल खूब खिलखिला करके हंस रहा था। जवान शरीर, शादी हुई थी, सुंदर पत्नी मिली थी सुंदर पति मिला था, अधिकार मिला था, बड़ा लाभ हो गया था, बड़े लोग प्रशंसा कर रहे थे, बधाइयाँ दे रहे थे, खूब इस सबसे मगन होकर खूब खिलखिलाकर हंस रहे थे। वही आदमी आज अकेले बैठ करके माथा पकड़ करके रो रहा है। ये तो है दुनिया का खेल। ये सारा संसार संताप रूप है। संताप के अलावा क्या है संसार में? जहां जाएं, जिधर जाएं, सब केवल संताप संताप, दुख दुख दुख। फिर किसको अपने भले की बात कहूं? सुनने वाला भी कौन है? और कौन कौन किसका भला कर सकता है यहाँ? चारों तरफ अग्नि बढ़ी, तिस बीच में हो सुख चहे, हा भाग हा हा भाग तू, निज शांति पद स्थिति लहे, जग स्वप्न सम पहचान कर, बस आप अपने में मिला, हे चित इस संसार में किसको कहूँ अपना भला। चारों तरफ काल की अग्नि लगी हुई है और अग्नि जहां हम खड़े हैं वहीं उधर उत्तरोत्तर बढ़ती चली आ रही है। और हम मानते हैं कि हम बड़े सुख हैं, जहाँ चारों तरफ आग लगी है, सब आग सब कुछ स्वाहा कर रही है और सब कुछ को कुछ देर पश्चात एकदम भस्म हो ही जाना है, उसमें हम सुख मान रहे हैं।
ये कितनी हमारी मूर्ता है। काल की आग सबको तो भस्म करेगी, इसी में थोड़ा सा समय मिल गया है, थोड़े से प्राणी पदार्थ मिल गए हैं, थोड़ी अनुकूलता मिल गई है, इंद्रिय के भोग मिल गए, अब उसी में फूल करके एकदम कुप्पा बन गए। बड़ा अहंकार, सुख मान रहे हैं, सुख मान के बिल्कुल डूबे हुए हैं। हा भाग हा हा भाग तो निशांति पद स्थित इसलिए सावधान किया जा रहा है। अरे भागा अब तो भाग जा, जल्दी जल्दी यहाँ से भाग। भागने मतलब यहाँ का मोह त्याग दे। कहाँ जाएंगे भाग करके? दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ हम भाग करके जाएं और जहाँ जा करके जलने से बच जाएं। कहीं कोई जगह नहीं, कोई आधार नहीं है। एक ही आधार है, अपनी शरण, ज्ञान की शरण, वैराग्य। तो भागने का मतलब यहां है मोह, राग, आसक्ति का त्याग कर देना। जहां है वहीं पर सब कुछ को काल के गाल में समझकर, कालाग्नि में जलते हुए देख करके मोह का त्याग कर दें, बस भाग गए। निशांति पद इसलिए अपना शांति पद मिल गया, शांति पद की स्थिति मिल गई। आसक्ति छोड़ दिए, मोह छोड़ दिए, अनासक्त निर्मोह निष्काम हो गए, बस जलने से बच गए, शांति पद मिल गया। अलग से कहीं थोड़े पाना है, शांति कहीं अलग रखी थोड़े है। दुनिया भर में हम भटक आए शांति पाने के लिए, शांति खोजते खोजते कहीं शांति मिलेगी नहीं। शांति ऐसी कोई चीज ही नहीं है जिसे प्रयत्न करके खोज करके पा सकें। शांति तो हमारा स्वरूप है, हमारा स्वभाव है, उसको हम समझते नहीं हैं। शांति खोजते हैं भोगों में, प्राणियों में, पदार्थों में, अधिकार में, शासन स्वामित्व में, पूजा प्रतिष्ठा में, और वही जो खोजना हमें अशांति में भटकाता है।
खोदना बंद कर दिए, निष्काम हो गए, निर्मोह हो गए, अनासक्त हो गए, शांति मिल गई, मिल क्या गई? थी ही, कामना में ढकी हुई थी, निष्काम हो गए हो गए, कामना बंद हो गई, ढक्कन खुल गया, बस शांति मिल गई। जब स्वप्न सम पहचान कर बस आप अपने से, अपने में मिला। अब संसार का सारा संबंध स्वप्न के समान पहचान करके सबकी आसक्ति छोड़ दी गई। लौट आए संसार से। संसार से लौटे, अपने आप में मिल गया। संसार से लौटना बस वो भी लौटना भी क्या है? बस मोह छोड़ देना, अपनत्व की भावना छोड़ देना, यही लौटना है। और लौटना उटना कोई थोड़े है। संसार को सपना के समान पहचान लिए, आसक्ति छोड़ दी, बस अपने आप में मिल गए। हे चित, इस संसार में किसको कहूँ अपना भले चित? ऐसा जो संसार स्वप्न के समान, विजाति, जड़, दृश्य, ऐसे संसार में अपना भला किसको कहूँ? कौन भला करने वाला है? अपना भला हमें स्वयं ही करना है। वह है संसार के राग का त्याग कर देना, समेट लेना अपने आप को। छंद उन्नीस, जल्दी से अपना काज कर। देखो खड़ी वह सामने ही कालिका मुख बाय कर। एक ग्रास में खा जाएगी तब क्या करो चिल्लाए कर। उस काल को तू जीत ले, होवे सदोदित को अमर। क्यों गाफिली में सो रहा, जल्दी से अपना काज कर। आदमी सोचता है अभी ये काम करना है, अभी वो काम करना है, अभी तो ये काम अधूरा रह गया है, अभी ये काम, अभी तो ये काम को शुरू ही किया हूँ, अभी अमुक अमुक योजना मैं बना रहा हूँ। तमाम योजनाएँ बनाता है, लेकिन कल्याण की योजना नहीं बना लेता। उसके लिए तो बहुत समय है, उसके लिए गाफिल बिल्कुल। कहते बहुत समय है, अभी तो कौन है, कल, फिर कल्याण का काम कोई बहुत कठिन थोड़े है। अरे करना क्या है, कल्याण का काम करना है, मन को समेट लेना है, भगवान का नाम जप लेना है, बस कल्याण हो गया। लगेगा क्या उसमें?
और तो सच्चे दिल से भगवान को पुकारो एक बार, बस उसी में बेड़ा पार हो जाना। कोई बहुत कठिन काम करना नहीं है कल्याण का। आदमी इस प्रकार से अपने को भुलावा में रखता है। भाई तो कल्याण का काम कठिन नहीं है, सचिल से भगवान को पुकारो। भगवान तो दया के सागर हो, कर देगा, सचिल सचिल से भगवान को पुकारो, फैक्ट्री भी तो लग जाएगी। उसके लिए कहा सोचते हो? भगवान कहाँ नहीं कर, कुछ कर सकता है। लेकिन सब काम आदमी अपना कर, सबके लिए योजना बनाता है, अपने लिए योजना नहीं बनाता कल्याण के लिए। उसके लिए सोचता है अभी तो बहुत समय, तमाम बहाना, तमाम बहाना। उसी बहाना के लिए कहा जा रहा है कि तुम कल्याण के लिए गाफिल, जल्दी से अपना काम, अपना काम क्या है? कल्याण का काम, शांति का काम, बंधन रहित होने का काम, मोक्ष का काम। संत गुरुजन कहते हैं भाई समय भागा जा रहा है तेजी से, तुम गाफिल हो, भूले हुए हो, सावधान हो जाओ और जितना जल्दी हो सके कल्याण का काम कर लो। हम कहते हैं अरे महाराज अभी ये करना है, अभी वो करना है, अभी वो करना है, अभी तो बहुत काम अधूरे हैं। तब तो कहा जा रहा है देखो खड़ी वह सामने ही कालिका मुखबाई का। भाई तो सावधान होकर देखो तो ये मौत रूपी काली कालिका दुर्गा मौत, कालिका यहाँ मौत सामने खड़ी हुई है मुख फैला करके। हम कहीं जा रहे हों और बस हमारे सामने रास्ते में ही बब्बर शेर मुख फाड़ करके खड़ा हो, बस एक कदम आगे बढ़ाए तो हमें फाड़ कर खा जाए। ऐसे ही मौत मुख फाड़ करके खड़ी हुई है एकदम हमारे सामने ही, एक कदम बढ़ाए कि मौत के मुख में गए। लेकिन हम समझते कहाँ हैं? हम समझते हैं हम आगे बढ़ रहे हैं, उन्नति कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, लेकिन हकीकत क्या है? जितने कदम हम धरती पर रख रहे हैं उतने ही हम मौत के नज़दीक पहुंचते जा रहे हैं। जितने कदम हमने धरती पर रखा, मौत से हमारा फासला उतना कम हो गया है। हर कदम हमें मौत के नज़दीक तो पहुंचा रहा है। कौन कदम आखिरी कदम होगा कहा नहीं जा सकता, कोई भी कदम आखिरी कदम हो सकता है।
तो यहाँ सदगुरु मानो हमें सावधान कर रहे हैं, भाई देखो तुम सावधान होकर के, जाग, जागृत होकर देखो कि मौत मुख फाड़ करके तुम्हारे सामने ही खड़ी हुई है, एक ग्रास में तुम्हें खा जाएगी बस। तब उस समय चिल्ला करके क्या करोगे? हाय मुझे ये काम करना था, हाय मुझे वो काम करना था, कौन बचाएगा उस समय तुम्हें? उस काल को तू जीत ले, होवे सदोदित को अमर। वह जो काल है उसको तू जीत ले। जीतना क्या है काल को? मोह छोड़ देना, आशा तृष्णा का त्याग कर देना, बस ये काल को जीत लेना, मौत को जीत लेना है। और आशा तृष्णा को जितने जीत लिया, मोह को जीत लिया, निर्मोह हो गया, फिर सदा सदा के लिए अमर हो गया। अब उसका मरना खत्म। मौत मौत नहीं है, मौत है आसक्ति, मौत है मोह, मौत है आशा तृष्णा। लेकिन हम शरीर की मौत को मौत मानते हैं, उसे डरते हैं। और जो आशा तृष्णा आसक्ति रोज हमें मार रही है, भयंकर मौत, ये बहुत प्यारी लगती है हमको। हम गले का हार बना करके रख लेते हैं उसको। लेकिन यदि हम आशा तृष्णा आसक्ति रूपी काल को जीत लें, इनका त्याग कर दें, बस सदा सदा के लिए अमर, फिर मौत की मौत हो जाएगी, मत हमारा कुछ नहीं कर सकेंगे। क्यों गाफली में सो रहा, जल्दी से अपना काज करो। भाई तो गाफली में क्यों सो रहा है, असावधान होकर क्यों सो रहा है, जागता क्यों नहीं है? इसलिए असावधानी छोड़, जाग, सावधान हो जा। असावधान होकर के मोह माया छोड़ दे, जल्दी से अपना काज कर, जल्दी से जल्दी अपने कल्याण का काम कर ले। आज का अवसर बीता तो फिर ये अवसर मिलने वाला नहीं है। इसलिए साहब ने कहा कि काल काल तू क्या करे, काल काल के हाथ। कल करूंगा, कल करूंगा, कल करूंगा, ऐसा क्यों कहते हो? कल तो काल के हाथ में जाना है।
कल काल के ही हाथ में है, कल कल तो आने वाला नहीं है, काल आ जाता है। इसलिए सदगुरु कहते हैं, तू असावधान हो करके अचेती में क्या सो रहा है? जाग और जाग करके जल्दी से जल्दी अपना कल्याण का काम कर।